हेलो दोस्तों, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है Gourav tilthiya और दोस्तों आपके लिए मैं पार्ट थ्री लेकर आया हूं current affairs का, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों मैं सिर्फ आपको पांच क्वेश्चन पढ़ाऊंगा, लेकिन आई प्रॉमिस यू दोस्तों इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो कि हर बार यहाँ से कोई एक नया क्वेश्चन बनेगा और आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे, आपके चेहरे पे होगी शानदार स्माइल। तो स्टार्ट करते विदाउट वेस्टिंग टाइम, पांच क्वेश्चन है, पाँच मिनट दो, खेल खत्म। चलो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों 2024 में एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि which state has passed the uniform civil code bill recently. कौन से स्टेट ने भैया uniform civil code bill pass किया दोस्तों? तो उसका नाम है उत्तराखंड। बहुत प्यारा कलर चेंज करता हूँ क्योंकि ऑलरेडी रेड में लिखा मैंने, ग्रीन करता हूँ, है ना ये। तो दोस्तों एक और बात बताता हूँ, कौन सा राज्य जिसने uniform civil code bill start किया दोस्तों, उसका नाम है उत्तराखंड। अब दोस्तों आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है दोस्तों। इसका मतलब ये होता है दोस्तों, अपनी सरकार ने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन बनाया है जो कि भले प्रधानमंत्री हो, चाहे कोई डॉक्टर हो, चाहे कोई जज हो, चाहे कोई चाय वाला हो, चाहे रिक्शे वाला हो, चाहे वो गन्ने का ठेला लगाता हो, चाहे पानीपुरी बेचता हो, सबके लिए लॉ बराबर है। जैसे मैरिज के लॉज बराबर है, डाइवोर्स के हैं, इक्वालिटी के हैं, सबको एकता का अधिकार मिलेगा, सबको इक्वालिटी मिलेगी, स्कूल में पढ़ने का अधिकार मिलेगा। इसी को बोलते हैं दोस्तों यूनिफॉर्म सिविल कोड। ऐसा नहीं है कोई कि मान लो कोई हाई कोर्ट का जज है तो जज के लिए स्पेशल प्रोविजन होंगे कहीं, या कोई आईएएस ऑफिसर है तो उसके लिए अलग से होगा। आईएएस भी वोट देगा, तुम भी वोट दोगे, है ना। आईएएस भी समानता में रहेगा, तुम भी रहोगे। कोई स्पेशल तरीका नहीं है, सब बराबरी का हक है। प्रधानमंत्री भले पोस्ट प्रधानमंत्री की, लेकिन प्रधानमंत्री भी प्रधानमंत्री भी अगर किसी को चक्कू मार देंगे पेट में तो प्रधानमंत्री को जेल हो जाएगी। मेरा कहने का मतलब यह है, ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री है तो प्रधानमंत्री नंगा नाच बचाएंगे, ऐसा नहीं। प्रधानमंत्री हो चाहे राष्ट्रपति हो, कोई गलती करेगा तो उसको उसका उसकी सज़ा मिलेगी, ये मैं कह रहा हूँ, ठीक है। ये थोड़ा फनी तरीके से बोल दिया मैंने, इस पर मत कमेंट बॉक्स में झड़ी लगा दो तो हम कैसे बोल सकते हो प्रधानमंत्री के बारे में, भाई साहब समझाने का तरीका ये, ठीक है। अब देखो खेल, What is the rank of India in corruption perception index 2023। एक बार कलर और चेंज करते हैं, हरा बहुत गंदा लग रहा है बिल्कुल, ये देखते हैं ना एक बार फिर से। What is the rank of India in corruption perception index 2023। 2023 के हिसाब से दोस्तों अपने इंडिया की रैंक क्या है करप्शन परसेप्शन में। अब मतलब अपना भारत, सीधी बात यह है कितना करप्ट है 2023 के हिसाब से। तो दोस्तों उसकी रैंक क्या है पता, 93। बाप रे बाप, बहुत खतरनाक रैंक है, मतलब इतना ज़्यादा करेक्ट है, करप्ट है। पिछली बार तो शायद थोड़ी रैंक कम भी थी, है ना, पिछली बार थोड़ी ज़्यादा मतलब एट्टी में एट्टी, एटी फाइव समथिंग थी, लेकिन इस बार और बढ़ के 93 हो गई। मतलब रैंक कम होनी थी लेकिन और बढ़ गई, मतलब और ज़्यादा भ्रष्टाचार हो गया भैया, और लोगों ने अपने अपने झोले में पैसे भर लिए। अब देखो पहले नंबर पर कौन है, मतलब सबसे बढ़िया देश कौन सा है, डेनमार्क। डेनमार्क में बहुत कम करप्शन है बिल्कुल, इसलिए टॉप पर चल रहा भाई, मतलब बढ़िया काम कर रहा है। तो अपने भारतवासियों को और जितने भी लोग हैं सबको डेनमार्क का कॉन्स्टिट्यूशन देखना चाहिए, वहाँ का रूल्स एंड रेगुलेशन देखना चाहिए कि वहाँ लोग करप्ट कम क्यों हैं। तो डेनमार्क को कॉपी करना चाहिए, अपनी भी ग्रोथ अच्छी हो सकती है। और सबसे बाहियात गंदा बिल्कुल कुत्ता का गू वाला कौन सा देश है, सोमालिया। लास्ट पे वही मतलब सबसे ज़्यादा करेक्ट करप्ट ये है। अपना भारत, प्यारा भारत तो फिर भी ठीक है, लेकिन <laughs> सोमालिया की तो हालत और ज़्यादा ख़राब है, वहाँ तो और ज़्यादा करप्ट है, तुमको खड़े खड़े भेज देंगे तुमको, वो इतने खतरनाक लोग हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
अभी बस अपने इतना याद रखो 93 रैंक है, बहुत प्यारा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा, भूलना मत भाई। 93, 93, 93, ओके। अब देखो ये तीसरा question, what is the position of India in E I U democracy index. दोस्तों ये डेमोक्रेसी इंडेक्स फिंडेक्स इधर से क्वेश्चन एक ना एक आ जाता है, इसलिए इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ई आई यू, अभी ई आई यू का फुल फॉर्म मुझे भी याद नहीं, बताऊंगा मैं आपको बाद में, तो देख लेना। ई आई यू डेमोक्रेसी इंडेक्स में अपनी 41 नंबर की रैंक है। ऐसे क्या है देखो, करप्शन करप्शन परसेप्शन इंडेक्स तो पूरा हिंदुस्तान याद कर लेगा 93, लेकिन ये बाहियात वाला जो गंदा ना ई आई यू वाला, ये हर कोई याद नहीं करेगा, इसलिए आप याद कर लो 41 आ गया तो धूम मचा देना, ठीक है। फोर्थ है और फिफ्थ है, खेल खत्म। देखो दो क्वेश्चन लेकिन टॉप क्लास के दोस्तों, बता रहा हूँ मैं, आपकी हेल्प करना है। देखो कलर करूँ थोड़ा पतला, ये देखो, who has been honoured with fifty eighth Jnanpith award, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, 5 करोड़ रुपए का क्वेश्चन दोस्तों। ये क्वेश्चन मैं गारंटी ले सकता हूँ, भले ही कोई क्वेश्चन ना आए, लेकिन ये क्वेश्चन आने के चांसेस बिल्कुल आपके 2 नंबर पक्के होंगे। क्यों? क्योंकि अट्ठावनवें नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला है, तो देखो पूरा पढ़ के बता देता हूँ, फिर अच्छे से समझा दूंगा। The Jnanpith selection committee has announced 2 popular names for the recipients of the fifty eighth Jnanpith award. कौन कौन है दोस्तों वो दो बंदे? देखो उर्दू पोएट अपने गुलजार हैं, गुलजार साहब बोलते हैं, नाम सुना होगा आपने, गुलजार साहब बॉलीवुड से भी रिलेटेड हैं ये। और दूसरे संस्कृत स्कॉलर कौन है अपने, जगत गुरु रामभद्राचार्य। आपने वो देखा होगा जो एक गुरु जी हैं, उनके आंखों में उनको दिखता नहीं है, लेकिन बहुत फॉलो फॉलोअर उनके, और मतलब कई काफ़ी लोग उनको मानते हैं, यूट्यूब पर पक्का देखता हो, देखा होगा। वही हैं दोस्तों जगत गुरु रामभद्राचार्य वो हैं, और अपने एक उर्दू पोएट गुलजार हैं। दोनों बंदे को भैया, दोनों को एक साथ, दोनों को 58 नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है। एक बंदे को नहीं मिला, दोनों को मिला है। इस चीज़ इसलिए ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन पता है एग्जाम में कैसे बनाएगा, एक जगह लिख देगा उर्दू पोएट गुलजार, दूसरे में लिख देगा कि अपने संस्कृत स्कॉलर जगत गुरु रामाचार्य, तीसरे में लिख देगा किसी फर्जी इंसान का नाम, और चौथे में लिख देगा ऑप्शन ए एंड बी। तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ भैया अपने उर्दू पोएट गुलजार साहब भी थे और संस्कृत स्कॉलर जगत गुरु रामभद्राचार्य भी हैं, इसलिए option A and B. Okay, ऐसा क्वेश्चन आएगा गारंटी। लास्ट वाला बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ख़त्म करते हैं फिर। Who was awarded the K P P Nambiar award. दोस्तों ये बहुत प्यारा अवार्ड है, इसलिए अवार्ड है क्योंकि दोस्तों अपने इसरो के जो चेयरमैन, आ, क्या बोलते हैं शायद अभी भी एस एस सोमनाथ ही हैं, तो अगर देखना वैसे एस एस सोमनाथ जितना मुझे पता है, तो के पी पी नाम्बियार अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। और अपनी इंडियन स्पेस रिसर्च और रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसरो है ना, जो कि 15 अगस्त 19, याद कर लो दोस्तों बहुत करोड़ों की बात है, 15 अगस्त 1969 को बनी थी। क्या बनी थी? 1969, ठीक है, याद रखना। और अभी कौन सा अवार्ड मिला है, बहुत प्यारा अवार्ड है, सीधा छप सकता है, के पी पी नाम्बियार अवार्ड किसको मिला है, अपने एस सोमनाथ को मिला है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपने भारत की जो इसरो है ना, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो वहाँ से क्वेश्चन हर बार आते हैं, तो ये बात ध्यान रखिएगा। बस इतना ही पढ़ाना है दोस्तों, 5 क्वेश्चन पढ़ा, लेकिन आई प्रॉमिस यू बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों मैं ये कहाँ से बताता हूँ, बता दे रहा हूँ मैं आपको।
मैं यूपीएससी के, Mppsc के और SSC के पेपर को एनालाइज करते रहता हूँ, तो मेरे टेबल पे यही पेपर पड़े होते हैं। तो मैं देखते रहता हूँ भाई कि मतलब पिछले साल Mppsc में कौन सा क्वेश्चन आया था, यूपीएससी में कैसा आया था, SSC में कैसा आया था। तो उस हिसाब से बता रहा हूँ कि Mppsc में ऐसे ही स्पष्ट, स्पष्ट आया, एक ना एक देश की कुछ ना कुछ रैंक जरूर पूछेगा वो, इसलिए आपको ये इंपॉर्टेंट रैंक पता होना चाहिए। एक ना एक कोई ऐसा अवार्ड जरूर पूछेगा भैया किसको, जैसे अभी ऐसा सिक्सटी नाइन्थ नंबर का अपना एक फिल्म फेयर अवार्ड किसको मिला है दोस्तों, वो अपनी ट्वेल्थ फेल मूवी को मिला है। ध्यान रखिएगा, थोड़ा अलग से इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ। अपनी जो ट्वेल्थ फेल मूवी बहुत मार्केट में चल रही थी ना, है ना, विक्रांत की, तो ट्वेल्थ फेल मूवी को सिक्सटी नाइन्थ फिल्म फेयर अवार्ड मिला है। इसी तरीके से दोस्तों एक अपना दादा साहब फाल्के अवार्ड भी मिला अभी, तो दादा साहब फाल्के अवार्ड किसको मिला है, अपनी शाहरुख खान की जवान मूवी को मिला है। तो दोस्तों मैंने हर बार देखा एक नया अवार्ड पक्का पूछता है एग्जामिनर, इसलिए मैंने आपको अवार्ड बता दिया, ठीक है। और ये थोड़ी स्पेशल बात है कि कोई स्पेशल अवार्ड किसी को मिलता है, जैसे नरेंद्र मोदी कहीं रशिया गए हैं तो उनको रशिया का हाईएस्ट ऑर्डर मिला है, हाईएस्ट अवार्ड मिला है, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैंने ये अवार्ड भी कंसिडर किया है। तो बस दोस्तों यही ज्ञान की बातें थी। आई होप आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपने दिल की बात जरूर बताएँ कि Gourav tilthiya, गौरव सर आपने कैसा पढ़ा है, मज़ा आया कि नहीं, और कुछ क्या इंप्रूव कर सकता हूँ, थोड़ी सजेशन दें। शेयर कर दें एक बंदे को जिसको आप प्यार मोहब्बत करते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आई प्रॉमिस यू कभी निराश नहीं करूँगा, वर्ल्ड क्लास कॉन्टेंट दूंगा, आपका टाइम प्रॉपर यूज़ होगा। तो thank you so much guys, until we meet again, Gourav tilthiya signing off, love you all, bye. और लास्ट बात यह है कि दो पार्ट मैंने बना चुका हूँ, अगर डिस्क्रिप्शन में थोड़े सिंसियर हो जरूर देख लेना, Part 1 Part 2 देख लेना, ये पार्ट 3 है, इतने में आपके 15 क्वेश्चन हो जाएंगे, धूम मचा दोगे आप। Thank you so much.